हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी ने यूपीपीएससी जीआईसी लेक्चरर के फॉर्म भरे होंगे और कुछ समय बाद यूपी PGT economics के फॉर्म भी निकलने वाले हैं। तो मैं आपको economics की यहाँ पर कुछ तैयारी करवानी चाह रहा हूँ। तो इसमें जो है, मेरा नाम देवेश प्रताप है, मैं बीए बीएड और एमए इंग्लिश और एमए economics हूँ और हम इसमें जो है थोड़ा पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो अर्थशास्त्र का हम परिचय हम सबसे पहले ले लेते हैं और इसमें हम देखते हैं what is a economics, अर्थशास्त्र क्या है। तो आप जितना सोचते हैं उतना समझ पाते हैं कि अर्थशास्त्र जैसे हमारे दिमाग में आता है तो हमारे दिमाग में आता है धन, संपत्ति, यही आता है ना। तो यही बात आ, आई थी एडम स्मिथ के दिमाग में, जो कि अर्थशास्त्र के पिता भी कहे जाते हैं, और उन्होंने जो है किताब लिखी वेल्थ ऑफ नेशन। ये एक एक नंबर के क्वेश्चन है जो आप साथ के साथ याद करते चलें। अर्थशास्त्र के पिता कौन है? एडम स्मिथ। और उन्होंने कौन सी किताब लिखी थी? वेल्थ ऑफ नेशन, यानी कि धन संपत्ति। अब क्या होता है कि अगर हम इसकी परिभाषा एक लाइन में देने लगे तो हम नहीं दे सकते, ये अर्थशास्त्र के साथ अन्याय होगा। समय समय के साथ क्या हुआ, अर्थशास्त्र का क्षेत्र जो है वो व्यापक होता गया, बढ़ता गया। इसमें जो है हम ये नहीं कह सकते कि संपत्ति का अर्थशास्त्र है या किसी और का है। इसमें क्या हुआ, पहले से वेल्थ यानी अर्थशास्त्र का विज्ञान कहते थे, धीरे धीरे क्या हुआ कि इसे वेलफेयर यानी कि कल्याण का अर्थशास्त्र समझा जाने लगा। फिर और इसका व्यापक हुआ, फिर इसका ग्रोथ संवृद्धि का इसको माना जाने लगा। उसके बाद इसमें डेवलपमेंट विकास आया, फिर सतत धारणीय विकास आया, फिर पर्यावरण भी इसमें शामिल हुआ, फिर समावेशन हुआ। इस तरह से करके अर्थशास्त्र का जो क्षेत्र था वो हमारा बढ़ता चला गया। तो दोस्तों, क्या हम एक उसमें लाइन में इसकी परिभाषा दे सकते हैं? नहीं दे सकते हैं, क्योंकि इसका समय के अनुसार क्षेत्र बढ़ता गया, अलग-अलग अर्थशास्त्री के अनुसार इसकी अलग-अलग परिभाषा है। तो इसमें जो है सबसे इम्पो-, मोस्ट इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है वो है ग्रोथ, संवृद्धि और डेवलपमेंट यानी कि विकास। हम दूसरी स्लाइड देख लेते हैं। एक तरफ मैंने लिख दिया है संवृद्धि यानी कि ग्रोथ और एक तरफ लिखा है डेवलपमेंट यानी कि आपका विकास। पहले हम ग्रोथ संवृद्धि को ले लेते हैं। तो ये जो है क्वांटिटिव होती है यानी कि मात्रात्मक, ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह की हो सकती है, ठीक है ना। तो इसका जो, अ, मापन है वो जीडीपी में किया जाता है वर्ष में एक बार, जिसे हम ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि सकल घरेलू उत्पाद भी कहते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि जो ग्रोथ है, ग्रोथ और डेवलपमेंट को हमेशा एक समझा जाता है, जबकि ये अलग-अलग होते हैं। ग्रोथ में मात्रात्मक होता है, डेवलपमेंट में दो चीज़ें मिलके बना है, यानी कि क्वांटिटिव और क्वालिटेटिव, यानी कि मात्रात्मक और गुणात्मक। इसका जो मापन है हम एसडीआई के अंतर्गत करते हैं, जिसका इंडेक्स है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, मानव विकास सूचकांक। इसकी जो खोज की थी वो हमारे अमर्त्य सेन जी ने की थी। तो दोस्तों ये मैं यहीं पर टॉपिक अपना समाप्त करता हूँ। अगर आप इसमें पढ़ना चाहते हैं, पीजीटी आप तैयारी करना चाहते हैं तो मुझे बताइए, मैं अपना जो है आगे इसमें वीडियो बनाऊंगा। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि जो है, और कमेंट में आप मुझे बताइए कि इसमें आप और क्या इम्प्रूवमेंट चाहते हैं। तो मैं लगभग आपको दिन में एक या दो वीडियो आपके डालने स्टार्ट करूंगा, पर पहले जो है आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए।